हेलो दोस्तों, welcome back to my channel और आप सब लोगों को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो दोस्तों, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी और डिफरेंट स्टाइल से बनी साबूदाने की खिचड़ी की रेसिपी, जिसको नॉर्मली एमपी साइड बहुत ज़्यादा बनाया जाता है। तो पूरा वीडियो आप अच्छे से ज़रूर देखिएगा, जिससे आप इसको बहुत ही आसानी से बना सकें। तो हमारी खिचड़ी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक कप साबूदाना मीडियम साइज़ का, और एक कप साबूदाने से आप दो लोगों के लिए आराम से खिचड़ी बना सकते हैं। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से घटा या बढ़ा लीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने साबूदाने को एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर दिया है और एक बार इसको चेक ज़रूर कर लीजिएगा ताकि इसमें कोई कंकड़ वगैरह ना रहे। यहाँ पर मैंने साबूदाने को अच्छे से वॉश कर लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक कप पानी, मतलब एक कप साबूदाना है तो उसमें हम एक कप ही पानी डालेंगे इसको भिगोने के लिए। इससे क्या होगा, हमारा जो साबूदाना है वो अच्छे से भीग भी जाएगा और इसमें बिल्कुल भी पानी एक्स्ट्रा नहीं रह जाएगा। तो अभी हम इसको ढक करके रख देते हैं साइड में तीन से चार घंटे के लिए। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे जो साबूदाने की खिचड़ी बनाऊँगी वो बिल्कुल दो चम्मच देसी घी में बनाऊँगी। बहुत ही कम घी या तेल यहाँ पे इस्तेमाल होने वाला है और आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो साबूदाना है बिल्कुल अच्छे से भीग चुका है, एक एक दाना है और साथ ही बहुत अच्छे से ये गल सा भी गया है। ये देखिए, मैं यहाँ पे इसको दबा के आपको दिखा रही हूँ, बिल्कुल अच्छे से भीग गया है। तो लगभग चार घंटे बाद मैं इसको बनाने जा रही हूँ। तो अभी मैं हमारे साबूदाने को निकाल रही हूँ एक प्लेट में। अगर आपके साबूदाने में पानी रह जाए तो किसी साफ़ टॉवल में उसका पानी को आप एब्जॉर्ब कर लीजिएगा। कोशिश करिएगा कि पानी बिल्कुल ना रहे। तो यहाँ पे मेरी प्लेट मुझे थोड़ी सी छोटी लगी थी हमारे साबूदाने के हिसाब से, तो मैं इसको एक बड़ी प्लेट में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। क्योंकि हम साबूदाना यहाँ पे एक नई ट्रिक के साथ बनाएंगे तो हम इसको स्टीम दे के बनाएंगे, इसको मैं छौंक करके नहीं बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसमें ऐड कर दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग एक चम्मच नमक। नमक आप चाहें तो बाद में भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो छोटा चम्मच देसी घी, जिससे जो हमारा साबूदाना है प्लेट में चिपकेगा नहीं और इसमें एक अच्छा सा फ्लेवर भी आ जाएगा। तो थोड़ा सा चिकनाई होना भी ज़रूरी है। तो यहाँ पे बस दो छोटा चम्मच घी मैंने डाल दिया है और इसके बाद इसको अच्छे से हमें चम्मच से मिक्स कर देना है। यहाँ मैं आपको और चीज़ें दिखा देती हूँ जो कि हम हमारी खिचड़ी में बाद में डालेंगे। तो ये देखिए, मूंगफली दाना मैंने इसको अच्छे से रोस्ट करके कूट लिया है, दो बड़ा चम्मच के करीब है। यहाँ पे दो छोटे मैंने आलू कट करके रखे हैं, बॉयल्ड आलू है, धनिया और हरी मिर्च कट करके रखी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमारे साबूदाने को हमें स्टीम देना है। तो एक कढ़ाई में मैंने पानी गर्म कर लिया था और देखिए उसके ऊपर मैंने अपनी प्लेट रख करके उसको इस तरीके से कवर कर दिया है। तो कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए हम इसको कवर करेंगे। क्वांटिटी के हिसाब से करेंगे, अगर आप बहुत ज़्यादा बना रहे हैं तो उस हिसाब से हमें देखना पड़ेगा। तो पंद्रह मिनट के बाद मैंने इसको खोल कर देखा है तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा साबूदाना है ये ट्रांसपेरेंट सा हो गया है, मतलब ये पक चुका है। तो मैं इसको चम्मच से ऐसे चला दे रही हूँ जिससे नीचे का ऊपर और ऊपर का नीचे हो जाए, जिससे ये सारा अच्छे से पक जाए।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पक चुका है। तो अभी मैं क्या करूँगी, गैस को ऑफ़ कर दूँगी और इसको हम उतार लेते हैं। तो जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा इसके बाद हम इसको अच्छे से चम्मच से चला लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे आने वाले वीडियो देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हमारा साबूदाना ठंडा हो गया था, मैंने इसको चम्मच से अच्छे चला लिया था। इसके बाद मैंने इसमें ऐड कर दिया हमारे आलू कटे हुए, मूंगफली दाना ऐड कर दिया, हरी मिर्च ऐड कर दी और हरा धनिया ऐड कर दिया। साथ ही मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच भुना जीरा पाउडर। इससे बहुत ही अच्छी इसकी महक और टेस्ट आएगा। बस अब सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर देना है। अगर आपको नमक कम लगता है तो आप इसमें ऊपर से नमक यहाँ पर डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से हमने मिक्स कर देना है। और आप देखिएगा ना, ये जो खिचड़ी है ना, बहुत ही ज़्यादा khili khili बनती है, बिल्कुल जैसे नमकीन बनती है ना, एक एक चीज़ अलग अलग बिल्कुल बहुत ही अच्छे रहते हैं हमारे साबूदाने। साथ ही मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ आधा नींबू, अच्छे से पूरा रस हम इसमें डाल देंगे और इसके बाद हम इसको फिर से मिक्स कर लेंगे। तो सारी चीज़ें हमारी मिक्स हो चुकी हैं और ये हमारी खिचड़ी भी बिल्कुल रेडी हो गई है, जिसको कि हमने सिर्फ दो चम्मच देसी घी में बनाया है। तो अभी मैं इसको निकाल लेती हूँ एक सर्विंग प्लेट में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा khili khili हमारी ये खिचड़ी बनी है, बिल्कुल एक एक साबूदाना है। तो अगर आपको इस टाइप की खिचड़ी पसंद है तो आप इसको ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। बनाना भी इसको बहुत आसान है, कुछ भी ऐसा इसमें रूल्स रेगुलेशन नहीं है, तो आप इसको आराम से बना सकते हैं। साथ ही मैंने यहाँ पे इसको गार्निश किया है हरी धनिया से और मूंगफली दाने से। एमपी साइड में तो इसको फलाहारी नमकीन वगैरह से गार्निश करते हैं, तो अगर आपके पास अवेलेबल हो तो आप उससे गार्निश कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे मैं एक लगा दे रही हूँ हरी मिर्च और नींबू। तो ये देखिए हमारी जो खिचड़ी है बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। अगर आपने अभी तक इस नवरात्रि में साबूदाने की खिचड़ी नहीं बनाई है तो आप एक बार साबूदाने की खिचड़ी की ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। I am sure आपको बहुत पसंद आएगी और अगर आप बनाते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर भी कर दीजिएगा। तो साबूदाने की खिचड़ी को आप कैसे खाना पसंद करते हैं, धनिया की चटनी के साथ में या फिर आप नींबू पानी लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने बनाई थी शिकंजी, उसके साथ मैंने इसको खाया था। तो चलिए अब मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में एक नई रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।